इस नमाशकार वच्चों परठंवर्ष कला और परठनवर्षंपनर्ष के बिच्चे उन हम बात कर रहे थे 2 और भाध न की विभीन जिद्ध्दान रहे थे और उसमें मैंने आपको बताया यह परचार परशार नहीं हो पाया और सन एक हजार इस्वी के बाद में तक पहुंसते पहुंसते उन्हा सन आतन धरम अपने मजबूत रूप से सामने आया मुस्लिम आक्रमन करेंगा जो हम आक्रमन मानते हैं एक घजार इस्वी से लेकर और फिर उसके बाद में बारा सो छे के बाद में दिली सल्तनत के स्ताफना हो गई और सतला औरंग जब के पतान और अंग्रे योर्पे जाती हो कि आक्रमन तक सतरी अठारी शतादी तक बादरम का कहीं पर इतना ज्यादा नहीं होता है लेकिन विदेशों में बादरम का परचार परसाफ होता है बादरम का कहीं न कहीं पर कुछ ना कुछ महत तो जलू रहा है उसके बारे में दिन करेंगे और भारत में मौत बादरम अपना मूल रूप बिस्ताफित नहीं कर पाया उसके बारे में भी मैं आपको कुछ प्रक्षिन देखिए बादरम का जहां तक बुर्षा रहा है हम तीन राजाओं का नाम ले तकते हैं अशोक कनिश्क और हर्शुअदन तीनों के बीच में गैब है अशोक तीन दोसो सताब्री पर दोसो बतीस म में पूर्णता अपराप कर लेते हैं कनिश्क और हर्शुअदन छहसो इस्वी दो इस्वी पूर्ख है और एक इस्वी के बाद में है यानि एक हजार साल के इतिहास में तीन बड़े राजाओं जिनका शास्तनकाल तीस-तीस-तीस वर्ष जरूरा उनके अलावा कहीं भी क्र अशुक के उद्रादिकारी जरूर बहुत द्रम रहें लेकिन हम देखते हैं कि ब्रावन पुषय में तर्शिंग आये और उनको प्रहदरत को त्या की और सारा सेन्थ हमारे सामने बावजूद इसके भी बहुत द्रम भारतिये संस्कृतिये को जुड़ावा है या है तो उ रियास किया संस्कृत के शायद है ऐसा कोई पक्ष नहीं रहा होगा जहां पर बहुत द्रम ने उस चीज को टच नहीं किया हुआ धर्म और दर्शन की बात करें तो हम जो मालों ने की बूल समझ से है दुख और दुख के निरूथ दुख के मार्ग है निरूथ उस पर रियास किया संस्कृती का बहुत भी प्रिरूब था और इसमें एक आत्म दीप बनकर आप चलिए स्वैम के स्वैम मार्ग दर्शन बनिये ये बादरम का संद्श था जो भारतिये दर्म और दर्शन के कहते हैं उसके काला अंदर में राधी काल में देखा जाए तो कई पलने है सब्सक्रा हएए लेकिन उसको सरलता चला और सैस्सा से कहने के कारण बजर मशित abnorm वहत त्रिकी से मुर्टरूर ये सके थे सामाजिक जीवन की बात करें तो बहुत बहुत मत थे उनके सब के लिए द्वार को लेवे थे आगवर्ण वेवस्ता का खंडन किया गया गया गता उन्होंने और बुद्ध ने समांता और सुतंतता के सिद्धान्तों के अपरतित पाजित किया और एक लोगतांतरी करते बहुत द्रम के बहुत जो चीनी और तिप्वती बाशाओं में अनुवाद्विया कई ऐसे बहुत गरंथ हैं जिनको कहें और विदीशों का परचार होगा और कई जो है धर्मकिर्थी वाले अगर हम बात करें जो एक बहुत द्रम के अनुवेई के रूप में ये एक स साइत्य और मंभे को मिलता है आठी को मिलता है रविद काल की कई मूरतिया पर पावड़ता है और एक ब्रहत्तर भारत को निर्माण दिया जब कोजिकोरिया मंचूरिया चीन मंगोलिया श्रीलंका नेपाल दिब्बत थाइलेंड और इन सब जगों पर बहुत विश्क गये तो यहां पर एक ब्रहत्तर भारत का निर्माण की बात करें तो संस्कृतिक से बहुत लुम के प्रतन के कान गये हो है क्योंकि राजा का संक्रक्षण नहीं मिला कुछ बहुत मठ ते जो वर्ष्टाचार के केंदर बन गए थे कुछ बहुत मठों में जो है वन्चावलियों का होना लगा था कि एक बहुत बिक्षु है उसका पुत्र भी बहुत बिक्षु मुलेगा कारे रूप को थोड़ सा प्रतित गया जैसे चीसे वा लेकिन सबसे बड़ी बात जो यह रही कि गुप्त काल में जो इतना लंबा जारा था और भारप राचिन भार देंदी या हर्ष ने जो दिया था उसको उसके पीड़ी अगली पीड़ी नहीं चला पई और कहीं पर कोई नहीं है नेक्स्ट जो उत्रादिकारी थे हर्ष उर्दन के उसका नाम को कहीं भी तरस्ट्री कोचा नहीं होता है तो बहुत दरों के पतन के भारत में पूरन था नहीं हुआ लेकिन भारत से पलायन करने के बाद हुए कि विदेशों में उनको अच्छा महत बढ़ने लगा एक बात और दी कि जो चीज अंगूरित की गई थी अशोग द्वारा कनिश्ट द्वारा के भारत के बाहर भी उन्होंने धरम पचार के लिए लगाए थे वो अपनी एकाध्यात में को नेतिक भावना दी इसलिए वह वहां पर बलायन करने जोगे और उन्हों को वहां पर अच्छा एक प्लेटफार्म मिला एक माच्छी जगह में दी तो वहां पर उन्हों पर दीरे जब यहां से बलायन हुआ तो यहां पर सनातान धरम या वैस्ट वहां पर इस तरह की कभिकार सामने अवरे को दरस्टी गोचर होता है इसलिए भारत के बाहर बहुत लिम के अधन्य वादा